हेलो फ्रेंड्स, एक और नए वीडियो में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी हम लोग चैप्टर यूनिट नाइन तक पहुंच गए हैं। यूनिट नाइन स्पोर्ट मेडिसिन तक हम लोग पहुंच गए हैं। फिजिकल एजुकेशन का बुक है ये। तो इसमें अब नेक्स्ट है chapter 9। तो कोई मुश्किल चैप्टर नहीं है, इजी चैप्टर है और आपको आसानी से समझ में आएगा, बहुत पढ़ने में मज़ा आएगा। और ये कोई इंटरेस्टिंग चैप्टर है, कोई मुश्किल चैप्टर नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इंट्रोडक्शन में यह स्पोर्ट मेडिसिन, तो इस मेडिसिन का जो क्या रोल है स्पोर्ट में, तो क्योंकि इंजरी जो होती हैं, एक्सीडेंटली इंजरी बहुत ज़्यादा स्पोर्ट में मिलती हैं, क्योंकि जो भी कोई गेम खेलता है तो उसमें देखते होंगे आपको इंजरी का चांस बहुत ज़्यादा होते हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता कि कुछ बंद कोई बंदा हमेशा खेलते है उसको कभी चोट ही नहीं लगे, ऐसा बहुत कम होता है। उसको इंजरी का चांस तो बहुत होता है स्पोर्ट में। तो उसमें वहाँ पर मेडिसिन तो रहेगा ही, जहाँ इंजरी है वहाँ मेडिसिन रहेगा ही। तो इसी का रिलेशन इसमें हम पढ़ने वाले हैं कि हमें मेडिसिन का स्पोर्ट में क्या क्या काम है, किस टाइप की इंजरी हो जाते हैं, तो हमें कैसा फास्ट एड करना चाहिए, कैसा मेडिसिन देना चाहिए, अभी आगे तो समझेंगे। तो first sport medicine is also known as exercise medicine. Sport medicine, sport मतलब आप समझ सकते हैं स्पोर्ट में है तो इसको एक्सरसाइज से रिलेटेड कर दिया है, तो एक्सरसाइज मेडिसिन कह सकते हैं। अगर स्पोर्ट मेडिसिन का अगर डिफिनेशन पूछा जाए तो it is the branch of medicine that deal with treatment and prevention of injury related to sport. अभी देखिए स्पोर्ट में जो इंजरी होती है उसको ठीक करना, उसका ट्रीटमेंट करना, इसके मेडिसिन के थ्रू हम कह सकते हैं स्पोर्ट मेडिसिन। तो सीधा दिया it is a branch of medicine that deal, एक ब्रांच है मेडिसिन का, मेडिसिन के थ्रू करते हैं that deal, वो हम डील करते हैं, ट्रीटमेंट करते हैं, प्रिवेंट करते हैं, ठीक करते हैं लोगों को जो इंजरी हो जाते हैं स्पोर्ट्स में। तो इसका ये डिफिनेशन है सिंपल सा। अभी नेक्स्ट बहुत सारे टॉपिक्स दिए हुए हैं, एम्स ऑफ स्पोर्ट मेडिसिन। तो एम्स मतलब स्पोर्ट मेडिसिन का ज़रूरत क्या है, उसका क्या क्या करता है स्पोर्ट मेडिसिन, तो ये सब बारे में टॉपिक है, बहुत अच्छा टॉपिक है। तो cure and treat sport injury, तो इसमें ठीक करना, उसको ट्रीट करना, स्पोर्ट में जो इंजरी हुई है उसको क्योर एंड ट्रीटमेंट करना सबसे बड़ा और सबसे सटीक जो जवाब इसका हो सकता है स्पोर्ट मेडिसिन का। अभी ठीक है ना, the primary aim of sport medicine is the fast recovery of sport injury. तो जो स्पोर्ट मेडिसिन का जो काम है, जो जल्द से जल्द स्पोर्ट पर्सन को उसके इंजरी से, स्पोर्ट इंजरी से ठीक करना, तो ये हो सकता है। To diagnosis diagnose and detect the case, sport medicine deal with proper diagnose and detect the cases of injury, so the full recovery from sport injury should be done. तो किस कारणों से हुआ है, स्पोर्ट मेडिसिन के थ्रू वो लोग डिटेक्ट करते हैं, वो लोग एक्सपेरिमेंटली देखते हैं कि, कि किन वजह से इनको हुआ है और कितना गहरा चोट लगा हुआ है और किस पार्ट पे लगा हुआ है, जिसकी वजह से जल्दी से जल्दी फास्ट रिकवरी कर सकें और एक प्रॉपर इनको एक इंजरी से प्रॉपर रिकवरी कर सकें, ठीक कर सकें।
तो ये हुआ कर करेक्टिंग मस्कुलोस्केलेटल केस। तो sport medicine aim to correct the musculoskeletal and orthopaedic cases of injury that is provide full recovery. तो मस्कुलोस्केलेटल मतलब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या दिया कि मस्कुलर में जो हमारे बहुत टाइप के सॉफ्ट स्किन होते हैं, हार्ड स्किन होते हैं, उसमें हमारे कई टाइप के अंदर चोट लग जाते हैं। कुछ तो बाहर से रफली दिखते हैं, लेकिन कुछ टाइप के अंदर जो चोट लग जाते हैं मसल्स के अंदर, स्केलेटस में, हड्डियाँ में, नस में, जो मसल्स के नीचे होती हैं, उनको बारे में अच्छे से डिटेक्ट करना और उनके प्रोवाइड करना फुल रिकवरी, उसको अच्छे से रिकवर कर देना, यहाँ पे ये आता है। फिर to provide preventing aspect in sports, sport medicine promote the preventing aspect of sport injury thus reduce the injury. तो इसमें sports medicine का क्या काम है, तो sports medicine दिया हुआ जैसे promote the preventing aspects aspects of sport injury. तो जो स्पोर्ट इंजरी होती हैं उनको रिड्यूस, कम से कम चोट लगे लोगों को, ऐसे मतलब उनको टिप्स देते हैं, ट्रिक देते हैं, लोगों को sports medicine के थ्रू सिखाते हैं। sports medicine के जो एक्सपर्ट होते हैं जिनके वजह से उनको जो स्पोर्ट में जो इंजरी होती हैं वो उसको कम किया जाए, रिड्यूस the injury, उसमें कम से कम लोगों को इंजरी हो सके वहाँ पे हेल्प किया जाता है। अगर sports medicine है वो तो समझा नहीं पाएंगे कि आप ऐसे अगर खेलेंगे तो आपको इंजरी हो जाएगी, तो लोग आलतू फालतू तरीके से मूवमेंट करेंगे, तो यहाँ पे हेल्प होता है। तो sports medicine के थ्रू उनको अच्छे से समझाया जाता है कि आप ऐसा करेंगे तो आपका ऐसा इंजरी हो सकता है। अभी टू प्रोवाइड रिहेबिलिटेशन, तो sport medicine provide mental and health sorry medical and health service for rehabilitation to sport person. तो जो स्पोर्ट पर्सन होने हैं उनको एक अच्छा सा मेडिकल हेल्थ सर्विस प्रोवाइड करते हैं, कर करना उनको अच्छे से, तो ये सब तो कॉमन बातें हैं। टू गाइड एंड काउंसलिंग ये सब तो दिया ही रहेगा। अभी नेक्स्ट है, बहुत सारे टॉपिक है, नहीं तो टाइम वेस्ट हो जाएगा हमारा बहुत सारा, तो बहुत सारे टॉपिक कवर करने हैं ना। स्कोप ऑफ sports medicine, अगर sports medicine का स्कोप कितना है, अगर कोई जैसा sports medicine का कोच बन जाए, कुछ मतलब बन जाए डॉक्टर एक हेल्पर, तो उसमें अगर स्कोप क्या है, कितने टाइप के, तो अभी इस टाइम में तो इसका बहुत ज़्यादा स्कोप पहले तो कम था, लेकिन अब देखते हैं फ्रेंड्स कि बढ़ता जा रहा है sports medicine का, क्योंकि बहुत सारे गेम्स से लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं, बहुत सारे गेम्स अब आगे हो रहे हैं। क्रिकेट तो पहले भी था, लेकिन अब तो क्रिकेट बहुत बढ़ गया, लेकिन उसके साथ साथ फुटबॉल हुआ, टेनिस हुआ, कबड्डी हुआ, ऐसे सारे गेम्स आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो जब गेम्स आएंगे तो वहाँ इंजरी होंगी, इंजरी होंगी तो आपको sports medicine का स्कोप बढ़ता ही जाएगा। जैसे for trainer, the knowledge of sport medicine is help of trainer any guide for correct exercise. अगर अगर sports medicine नहीं रहेगा तो जो ट्रेनर्स हैं उनको अच्छा नॉलेज दे पाए, अगर sports medicine अगर उनको अच्छा ट्रेनर दे पाए अगर कोई पर्सन की, तो वो उनको उनको बहुत हेल्पफुल होगा, तो वो गाइड कर पाएंगे अपने को जो उनके प्लेयर्स होंगे कि आप इस तरह से खेलें, करेक्टिव एक्सरसाइज करें, इस तरह करेक्ट एक्सरसाइज करेंगे तो आपको कोई इंजरी नहीं होगी। अगर अगर आप इस तरह से खेलेंगे तो आपको इस तरह की इस आपको इंजरी हो सकती है। तो ट्रेनर के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। sports medicine के बारे में जो ट्रेनर जानेंगे, कोच जानेंगे, तभी तो अपने प्लेयर्स को सही तरीके से गाइड कर पाएंगे ताकि उनको कुछ चोट ना लगे। For fitness instructor, for medical medicine help the fitness instructor to reduce injury and promote health. अगर sports medicine है तो वो हेल्प करता है। फिटनेस इंस्ट्रक्टर जो होते हैं, जो लोगों को बताते हैं कि जो कैसे फिट रहा जाए, तो वो वहाँ पे अगर sports medicine है तो वहाँ पे लोगों को बताएगा कि आप वहाँ पे वो भी इंक्लूड हो जाएगा। तो वहाँ पे भी बताएगा कि आप अगर ऐसे एक्सरसाइज करते हैं, इस प्रॉपर मैनर से एक्सरसाइज करते हैं, इस प्रॉपर मैनर तरीके से खेलते हैं तो आपको इंजरी कम से कम होगी, इससे हमारी हेल्थ रिव्यू पर असर पड़ेगा। तो इस टाइप के दिए हुए थे। अगर sports medicine के बारे का स्कोप देखा जाए तो बहुत सारा है। For coaching, sport medicine guide the coach to follow the correct and good training method to prevent and overcome the injury of players. Sport medicine guide तो कोच जो होते हैं, जो उनके कोच होते हैं, वहाँ उन लोगों को sports medicine अगर गाइड कर सकता है, समझा सकता है कोचों को कि आप भाई अच्छे से लोग अपने प्लेयर्स को अच्छे से ट्रेनिंग दें, इस मेथड में ट्रेनिंग दें तो उनको इंजरी कम से कम होगी, जैसे मैंने पहले ही बताया था। तो इस टाइप के हो सकते हैं। अभी ने फॉर डिटेक्शंस है, the knowledge of sport medicine help to detection to improve sorry detections हाँ to improve the health and for overcoming health related problem. अगर sports medicine है तो उनको प्रॉपर नॉलेज दे सकता है ताकि वो जो हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम आने वाली हैं या हो सकती हैं उनसे वो बचे रहें, कोई भी पर्सन के लिए लागू हो सकता है। तो ये सब बहुत सारे टॉपिक दिए। फॉर प्लेयर्स, प्लेयर के लिए तो स्पेशल होता है the knowledge, sorry आपको टॉपिक नहीं दिख रहा होंगे, मैं अभी देख करता हूँ, हाँ यहाँ पे दिए होंगे, हाँ for player the knowledge of sport medicine is very useful for player as it prevent them from injury, moreover for to sorry to manage injury. तो प्लेयर्स के प्लेयर्स को तो एक प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए sports medicine के बारे में, क्योंकि वो खेलते हैं, वो जानेंगे कि हम अगर ऐसे दौड़ेंगे, ऐसे मूवमेंट करेंगे तो हमें किस टाइप का इंजरी हो जाएगा, किस टाइप का हमें एक्सीडेंटली चोट लग सकता है। तो प्लेयर्स को हम बता सकते हैं, प्लेयर्स के लिए जानकारी देना बहुत ज़रूरी है। फॉर फिजिशियन जो गुड वही आपका जो आ जाएंगे इंस्ट्रक्टर या कोचिंग या ट्रेनर में फिजिशियंस आ जाएंगे। फिजिशियंस बहुत टाइप हो सकते हैं जो हमें फिजिकली जो हमें किसी भी बॉडी पार्ट के बारे में हमें बताते हैं या हमारी हेल्प करते हैं, हमें अच्छा नॉलेज देते हैं ताकि हम अपने बॉडी को कैसे अच्छा रख सकें, तो ये फिजिशियन होते हैं। तो यहाँ पे भी उनको भी ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी होता है। अभी नेक्स्ट है, बहुत सारा टॉपिक दिया हुआ है। तो अभी नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन ऑफ स्पोर्ट इंजरी। अभी स्पोर्ट इंजरी में का क्लासिफिकेशन करना है कि कितने टाइप के स्पोर्ट इंजरी होते हैं। तो देखिए यहाँ पे दिया है sport in sport injury are common and is over to any any anyone at any time, occur it anyone at any time. तो स्पोर्ट में इंजरी तो कॉमन चीज़ है, कभी भी किसी को भी हो सकती है, इसमें कोई चीज़ें, इसमें कोई ये नहीं है कि मतलब नहीं हो सकता। तो लेकिन हाँ ये है इंजरी कुछ लोगों को ज़्यादा बड़ा हो जाती है, कुछ लोगों को ज़्यादा कम होती हैं। तो इसमें बहुत अलग अलग टाइप के कैटेगरी है, जैसे सॉफ्ट टिश्यू इंजरी, इसमें स्किन इंजरी और मसल्स इंजरी दो टाइप में डिवाइड कर दिया गया। हार्ड टिश्यू इंजरी, इसमें minor injury and serious injury, तो इस टाइप में इसको डिवाइड कर दिया गया है। तो सॉफ्ट टिश्यू इंजरी में दो टाइप का है, तो अभी उसको नेक्स्ट आगे दिया हुआ है अच्छे से एकदम पूरा डिटेल में, तो वहाँ पढ़ेंगे। अभी आप देखें केसेस ऑफ स्पोर्ट इंजरी, तो स्पोर्ट में इंजरी होती हैं तो क्यों होती हैं, उनकी वजह क्या, उनके पीछे क्या वजह होती है कि हमें स्पोर्ट में खेलते वक्त इंजरी हो जाती है। तो अच्छा टॉपिक है ये, आपको इसको याद कर लीजिएगा। तो इसमें दिया लैक ऑफ फिटनेस, तो एक फिटनेस बहुत ज़रूरी है। अगर वो कमज़ोर व्यक्ति है, उसके अंदर अच्छे से वो फिटनेस नहीं है, फिट नहीं है और वो खेल रहा है, हैवी प्लेइंग खेल रहा है और बहुत खतरनाक खेल खेल रहा है या ज़्यादा वर्कलोड वाला खेल खेल रहा है, तो उसको तो ये है इंजरी पक्का होंगी, क्योंकि उसका फिटनेस ही नहीं है और बहुत खतरनाक खेल खेल रहा है, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट प्ले कर रहा है, तो उसमें तो होंगी। पुअर कंसंट्रेशन, ध्यान देना, कुछ लोग ध्यान देंगे नहीं, ऐसे ही खेलते जाएंगे जीतने के पीछे, तो वहाँ पे कंसंट्रेशन, ध्यान दे के अपनी एकदम मेंटल कंडीशन को एकदम सही रख के एकदम होशो आवाज़ में खेलेंगे तो नहीं तो थोड़ा सा भी ध्यान चुका तो इंजरी हो सकती है। ओवर स्ट्रेस और टेंशन, अगर कोई टेंशन में है, ओवर स्ट्रेच है, हम जैसे ना कुछ लोग जीतने के पीछे एकदम टेंशन हो जाती है, स्ट्रेस में हो जाते हैं, बहुत गलतियाँ कर बैठते हैं, तो वहाँ पे भी उनको इंजरी होने की चांसेस हैं। Not performing warm up, जो वार्म अप टॉपिक है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर जगह आता है। वार्म अप जो होता है कि हम जो खेलने से पहले, मतलब कोई भी स्पोर्ट में जाने से पहले, जैसे रनिंग होने वाला है या मैच होने वाला है, तो उसके पहले वार्म अप किया जाता है, अपने आप को रिलैक्स किया जाता है, थोड़ा दौड़ लिया जाता है, थोड़ा रिलैक्स हुआ हुआ जाता है, कुछ एक्टिविटी कर लिया जाता है, पैरों को थोड़ा हिलाया डुलाया जाता है, तो वार्म अप किया जाता है, थोड़ा रन करके आ जाता है। तो इससे क्या होता है कि हाँ बॉडी अब तैयार हो जाती है रन करने के लिए, खेलने के लिए, दौड़ने के लिए। तो अगर ऐसा कुछ नहीं करके आएंगे, आप ऐसे सोए हैं, आके लगेंगे अचानक बड़ा काम करने, तो आपका जो मसल्स हैं वो एकदम एक्टिव नहीं होंगी। और उस तरह थोड़ा एक्सरसाइज एक्सरसाइज करके जाएंगे तो एकदम एक्टिव हो जाएगी शरीर, बोन, तो इस पर प्रभाव पड़ता है, तो इससे भी आपको बहुत असर पड़ता है। तो थोड़ा वार्म अप कर लेंगे तो जाएंगे खेलने, थोड़ा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इक्विपमेंट फेलियर, तो इसमें क्या होता है, बहुत सारे लोग हैं, आपको जो चीज़ें होती हैं जो मतलब लगाने के लिए होती हैं प्ले के टाइम पे, तो वो नहीं लेके जाते हैं, इसको क्या कहते हैं, equipment fail to fail of equipment can cause accident in sport. तो इक्विपमेंट जैसे बहुत सारे पैरों में लगाने के लिए होते हैं ना, और हेलमेट हो गए हैं, और जो बहुत सारे जो होते हैं उनको आप नहीं लगाएंगे तो उसके वजह से तो होंगी, सीधी सी बात है। फील्ड स्किल एक्शन, तो स्किल एक्शन तो proper performing faculty skill action और अनबैलेंस मूवमेंट will player और अनकोऑर्डिनेट मूवमेंट केस इंजरी। तो जो जिस भी स्किल में आप खेल रहे हैं तो वहाँ पे आपका जो स्किल है एकदम परफेक्ट, एकदम प्रॉपर नहीं है, थोड़े से भी आप चुके वहाँ पे, थोड़ा सा भी आपका वहाँ पे ध्यान नहीं है, या थोड़ा सा भी आपने अच्छा क्या बोलते हैं अच्छा सा एक्सरसाइज नहीं किया है, अच्छा ट्रेनिंग नहीं लिया है, तो आप अगर थोड़ा सा भी मिस्टेक करेंगे, अगर आप अच्छा नॉलेज नहीं है तो वहाँ पे भी इंजरी हो सकती है। Not following rules, rule regulation जो जहाँ जैसे होना चाहिए अगर वैसे करेंगे, अभी सामने से दौड़ना है इधर पीछे दौड़ेंगे, कोई आके टकरा गया, ऐसे बहुत सारे रूल होते हैं, आप खुद सोच सकते हैं। तो आपको रूल तो फॉलो करने ही पड़ेंगे। एग्रेशंस ऑफ वायलेंट, बहुत गुस्से में लोग हैं, बहुत भावुक हो जाते हैं, गुस्से में हो जाते हैं तो उल्टा सीधा काम करने लगते हैं गेम, तो वहाँ पे उल्टा सीधा काम करेंगे, दिमाग ख़राब हो जाएगा उन लोग का, उन लोग का तो गुस्से में भी तो उन लोग को वहाँ पे इंजरी फेस करना पड़ सकता है। तो यहाँ बहुत सारे इंजरी दिए हुए हैं, अभी जितना आपको समझाने की कोशिश करूँ बहुत सारा है, तो उसमें से आप याद कर लीजिएगा, मैं कुछ समझा दे रहा हूँ हर एक टॉपिक में से। तो अभी नेक्स्ट है, यहाँ दिया हुआ है प्रिवेंटिंग फ्रॉम स्पोर्ट इंजरी। अभी स्पोर्ट इंजरी में हम कैसे स्पोर्ट इंजरी को रोक सकते हैं, अभी वहाँ पे स्पोर्ट इंजरी होती क्यों है, अभी यहाँ पे स्पोर्ट इंजरी को हम रोक कैसे सकते हैं, भाई ये भी तो टॉपिक होना चाहिए। जब चोट लग रहा है तो उसको रोकने के लिए भी तो कुछ होना चाहिए। तो अभी देखिए इसमें एक लाइन दिया होता है, hundred percent preventing in never possible but it is prevent in for minuses by considering this step like. तो गेम में अगर है तो इंजरी हो जा रही है तो आप हंड्रेड परसेंट उसको तुरंत सही नहीं कर सकते। जैसे तुरंत इंजरी हुआ तुरंत सही कर दो तो हंड्रेड परसेंट तो तुरंत नहीं होगा, लेकिन हाँ उसको कुछ टाइम के लिए सॉरी कुछ टाइम के लिए उसको आप अच्छे से रख सकते हैं, उसको रोक के रख सकते हैं। देखिए प्रॉपर वार्मिंग अप, तो प्रॉपर वार्मिंग वार्मिंग अप वहाँ भी मैंने बताया था, पहले आपको अच्छे से वार्मिंग अप करना है, थोड़ा रिलैक्स हो जाए। देखिए दिया हुआ is is a must for player before participating in any physical activity, tone up body muscles and prepare the player psychologically for the coming activities, prevent them from accident और इंजरी। तो उसको मेंटली फिजिकली आपको एकदम अच्छे से तैयार हो के आपको जाना पड़ेगा, ताकि आपको कोई एक्सीडेंट कोई इंजरी आपको ना हो, आपके बॉडी आपका मसल्स पहले से रिलैक्स ना हो, उन्हें एकदम एक्टिवेट करके वहाँ पे उतरें। मेडिकल चेकअप बिफोर एक्टिविटी, कोई भी चीज़ खेलने से पहले आप ये तो जान लें कि हमारे बॉडी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, उनको अच्छे से चेकअप करा लें कि हाँ अगर कोई भी कमी है तो उसको पहले सॉल्व करने के बाद ही आप उतरे, क्योंकि अगर आपको कोई भी दिक्कत है आप उतरेंगे तो आप अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाएंगे, तो वहाँ भी दिक्कत है भाई। प्रॉपर कॉन्सेंट्रेशन, जो वहाँ पे सेम था, प्रॉपर कॉन्सेंट्रेशन, सही से आप ध्यान दे के नहीं खेलोगे तो वहाँ पे तो हंड्रेड परसेंट आपका चांस है, टेंशन स्ट्रेस रहेगा, स्ट्रेस रहेगा तो वहाँ पे हंड्रेड परसेंट चांस है आपका चोट लगना ही है। Safety guards and check equipments, वहाँ पे इक्विपमेंट्स का नाम मैंने सुना, तो यहाँ पे सेफ्टी गार्ड्स, तो यहाँ पे भी आपको जो सेफ्टी गार्ड्स दिए जाते हैं लगाने के लिए, हेलमेट हुआ और जो भी इक्विपमेंट्स दिए जाते हैं खेल के हिसाब से, उनको तो आपको रख लगाना ही पड़ता है ताकि चोट ना लगे। Regular conditions and proper skill, आपको रेगुलर ट्रेनिंग करना होगा, आपको प्रॉपर उस चीज़ के बारे में स्किल रखना होगा एकदम हंड्रेड परसेंट, तो आपको बहुत कम चांस है कि चोट लगे, क्योंकि आप एकदम हंड्रेड परसेंट वहाँ पर अपना दोगे।
सफिशिएंट फिजिकल फिटनेस, फिटनेस तो एकदम हंड्रेड परसेंट सफिशिएंट, जितना चाहिए उतना होना ही चाहिए। फिजिकल फिटनेस एकदम फिट होना चाहिए आप, तो तो कोई दिक्कत ही नहीं है। सेफ्टी मीन्स आपको सेफ्टी का ध्यान रखिए, प्रॉपर एंड सेफ्टी इन्वायरमेंट, अच्छे इन्वायरमेंट में आप खेल रहे हैं, ऐसे नहीं कि जो जहाँ चीज़ है वो खड़े खड़े खेले जगह में दौड़ रहे हो तो आप ऐसे गड्ढे उड्ढे में गिर जाओगे, तो बहुत सारी चीज़ें मायने रखती हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे यहाँ तक भी दिए हुए हैं। तो फ्रेंड्स, तो इसमें से आप पाँच याद कर लीजिएगा, ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, सब जगह घूम फिर के एक ही चीज़ दिखाया रहता है यहाँ पे, तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। बस आप जो जनरली जानते हो याद रखना। इम्पोर्टेंस ऑफ स्पोर्ट इन्वायरमेंट, अभी इम्पॉर्टेंट खा इम्पॉर्टेंट क्या होता है स्पोर्ट इन्वायरमेंट का, तो हमारा स्पोर्ट इन्वायरमेंट होता है उसका अच्छा स्पोर्ट इन्वायरमेंट होना क्यों इम्पॉर्टेंट है। तो अच्छा स्पोर्ट इन्वायरमेंट नहीं रहेगा तो हमें अच्छे कोच नहीं रहेंगे, अच्छे ट्रेनर नहीं रहेंगे, अच्छे गाइडेंस नहीं रहेंगे, तो हम अच्छे मोटिवेट नहीं हो पाएंगे, अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाएंगे, अच्छा हम अपने अंदर स्किल डेवलप नहीं कर पाएंगे। अभी इसके बारे में ही है, तो हम यहाँ पढ़ेंगे। फुल अपॉर्चुनिटी फॉर ग्रोथ, अगर हम अच्छे इन्वायरमेंट में हैं, हमें अच्छा ट्रेनिंग दिया जा रहा है, हमें अच्छा सपोर्ट मिल रहा है, हम अच्छे से खेल रहे हैं, हमें तो फुल अपॉर्चुनिटी फॉर ग्रोथ, हमें हमारे अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है कि हम ग्रोथ करें, क्योंकि हमारे साथ हमारे इन्वायरमेंट जो हमें स्पोर्ट का जो इन्वायरमेंट हो हमें हंड्रेड परसेंट मिला है, हमें जो मिलना चाहिए वो मिला है, जो हमें ट्रेनिंग मिलनी चाहिए वो मिला है, जो हमें सेफ्टी इक्विपमेंट्स के बारे में ध्यान देने के लिए कहा गया वो मिला है, तो सब कुछ है, तो अपॉर्चुनिटी ज़्यादा रहती है क्योंकि वो हंड्रेड परसेंट हो आप, कोई कमी नहीं है, तो आपको ग्रोथ तो होगी ही आपकी। सेफ्टी इन्वायरमेंट, ये तो बहुत safe sport environment should be safe, clean and hygienic to perform various activity of physical educational program. तो सेफ इन्वायरमेंट, आपको अगर सेफ इन्वायरमेंट मिले, अच्छी जगह आपको खेलने के लिए मिले, तो आप वहाँ पे एकदम सेफ रह सकते हो, क्लियर रह सकते हो, आपका एकदम परफॉर्मेंस हंड्रेड परसेंट आएगा, चाहे कोई भी एक्टिविटी करो आप वहाँ पे अपना हंड्रेड परसेंट हो पाएगी। मोटिवेट टू परफॉर्म परफॉर्म, अगर आपको कोई अच्छे से मोटिवेट करे, आपका अच्छा से ध्यान रखे, अच्छे से आपको एक्सरसाइज कराए, तो आपको तो कोई टेंशन नहीं रहेगा वहाँ पे। आपका इन्वायरमेंट आपका जब अच्छा बन रहा है तो आपको कोई टेंशन नहीं। गुड प्लेस फॉर फिटनेस, एक अच्छी जगह होती है फिटनेस के लिए। अगर आपका अच्छा इन्वायरमेंट है, अच्छे टीचर्स हैं, अच्छे कोच हैं, तो वहाँ पे फिटनेस आपका भी बढ़ता रहता है। Prevent accident and health problem, आपका जो एक्सीडेंट मतलब वही बोला था ना, इंजरी आपका कम होगा क्योंकि आपको वहाँ ट्रेनिंग दी जा रही है, एक ऐसे इन्वायरमेंट में है जहाँ आपका सब कुछ ध्यान में देखा जा रहा है, तो आपका हेल्थ प्रॉब्लम भी कम होगा। ईजी फॉर कंपटीशन, आप अच्छे से तैयारी करोगे क्योंकि आप कंपटीशन में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि आप तो आप हर एक चीज़ सीख रहे हो ना, आपको एक अच्छा स्पोर्ट इन्वायरमेंट दिया जा रहा है।
तो अभी नेक्स्ट बहुत सारी है मीनिंग सॉरी हाँ meaning and principle of first aids. तो फ्रेंड्स अभी ये टॉपिक बचा हुआ है, काफ़ी टॉपिक बचा हुआ है, तो अभी time sorry meaning and principle for first aids, तो इसमें है, मैं कुछ बता देता हूँ अभी मैं एक minute. First aids first aid is the immediate and temporary are give to the victim. इसमें यह होता है फर्स्ट एड मतलब यही बात कि जो अगर कोई इसको इसको इंजरी हो गई हो तो तुरंत उसको एक रिलैक्स देना, तुरंत उसको इमीडिएट में एक छोटा सा इसको ट्रीटमेंट करना, उसको हम फर्स्ट एड कर सकते हैं। तुरंत किसी को चोट लगा तो वहाँ पे तुरंत डॉक्टर को पास नहीं ले जा सकते, हॉस्पिटल नहीं जा सकते हैं, लेकिन उसको चोट लगा है, खून बह रहा है तो उसका तुरंत एक छोटा सा इलाज हम खुद कर सकते हैं। वहाँ पे दवा लगा के पट्टी बांध सकते हैं, उसको रिलैक्स दे सकते हैं, इमीडिएटली एक छोटा सा हम दवा कर सकते हैं, उसका छोटा सा एक चेकअप कर सकते हैं। तो यहाँ फर्स्ट एड का काम करता है। तो immediate aids and think about A B C, दो साइड टाइप में होता है। तो the first aid should be provide immediately, it this time we should not think about useless thing. तो इसमें इमीडिएट एड्स में ये है कि हमें उसको तुरंत अच्छे से उसका इंजरी को, जो भी इंजरी है उसको ठीक करने का कोशिश करना चाहिए, दवा लगाना चाहिए, पट्टी बांधना चाहिए, उसके जगह उल्टा सीधा चीज़ नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि हम नहीं अभी ध्यान देंगे, जस्ट उसको नहीं रोकेंगे, मान लीजिए उसको ब्लड बह रहा है, ब्लड निकल रहा है तो उसको हम नहीं रोकेंगे तो उसको ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। अभी सेकंड लाइन में think about A B C, अभी इस साइड में इसमें भी है A B C D, A B C में एयरवे, ब्रीथिंग एंड कंप्रेशन। तो अगर मान लीजिए कुछ लोगों को ऐसा हो जाता है तो उनका जो एयर सांस लेने की नली है, जो एयर पाइप्स हैं ब्लॉक हो जाती हैं, तो उसकी वजह से सांस नहीं ले पाते हैं, तो आप उसको अनब्लॉक कर सकते हैं, उनके मुंह में उंगली डाल के उसको अनब्लॉक कर सकते हैं, को सांस ले पाए। बी ब्रीथिंग, लोगों का सांस रुक जाता है तो आप उनको एक्सटर्नल ब्रीथ दे के उसको फिर से स्टार्ट कर सकते हैं उनका ब्रीथिंग। सी कंप्रेशन, आपको उसको सांस देने के बाद आप उसको क्या करेंगे, उनके कंप्रेस करेंगे उनके हार्ट को, ताकि वहाँ से फिर पंपिंग हो सके, उनका दिल फिर के काम करना सके। तो ये पहले एयर एयर ब्लॉक को उनको खोल देना, उनमें सांस भर के और फिर उसको दबाना ताकि वहाँ पे पूरा सांस जाए वापस आए, ताकि जो भी नली बंद हुई है, एयर वे ब्लॉक हुआ वो खुल सके। तो ये फर्स्ट एड में हम अगर इतना चाहें तो कर सकते हैं। इसमें ब्लीडिंग, अगर कुछ लोगों को ब्लीडिंग है, टॉपिक मिट गया है, मैं अभी दिखा रहा हूँ मैं, इरेज हो गया है, ब्लीडिंग है, कुछ लोगों को ब्लीडिंग हो रहा है तो वहाँ पे हम ज़्यादा ज़्यादा जल्दी से जल्दी वहाँ पे उसको स्टॉप करें, वहाँ पे कुछ चीज़ें लगा के उसको जल्दी से जल्दी तुरंत बांध सकें उसको। क्राउड कीप अवे, कुछ लोगों को देखते हैं चोट लगते ही बहुत सारे लोग इकट्ठा हो जाते हैं, जिसकी वजह से जिसको चोट लगती है बहुत घबराहट होने लगती है उसको, तो वहाँ पे भीड़ जमा ना होने दें, उसको हटा दे। Wrap the injury in cloth और ब्लैंकेट, जो जगह चोट लगी है उसको गंदे चीज़ों से ना रखें, साफ़ चीज़ों से ब्लैंकेट और क्लॉथ क्लीन हो तो उसे आके उसको ढक दें। तो इस टाइप का हो आप एक छोटा सा ट्रीटमेंट कर सकते हो अभी डॉक्टर के पास न ले जाने से पहले। अभी ऐसा नहीं कि पहले हम डॉक्टर के पास ले जाएं वही पूरा इलाज करेगा, अरे उससे पहले तो उसको बहुत चोट लग गई है, उसको पहले बहुत इंजरी हो जाएगी, बहुत खून बह जाएगा, तो उससे पहले हम छोटा सा एक इलाज करते हैं खुद, भलो आप ना डॉक्टर हो यार, कोई बात नहीं। तो ये है फर्स्ट एड, इसके बारे में फर्स्ट एड ये एक टॉपिक यही है। तो अभी वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी तो यार एक दिन में इतना ज़्यादा है, अभी ज़्यादा नहीं समझ पाओगे, तो इसके अच्छा ये है कि अभी यहाँ पे बंद किया जाए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ये आगे बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, तो अभी मैं जल्दी जल्दी लगूंगा पढ़ाने, टाइम वेस्ट लगेगा मुझे, टाइम ज़्यादा हो रहा है, तो इससे अच्छा है मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊँ, उसमें अच्छे से जो मेन टॉपिक अब आने वाले हैं तो उनको अच्छे से समझा सकूँ और आपको भी मज़ा आए। एक दिन में आप सब पढ़ पढ़ोगे तो आपको बोरिंग लगने लगेगा, और नेक्स्ट जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ दी हुई है। तो बस आज के वीडियो में बस।